कोर्य जिलेगी ग्राम पंचैत चेनपूर्ट जो कुछ समय से चर्चा में रही राजसोविभाग के मामलों में जमीनी खरीदी बिगरी को लेकर राजसोविभाग के साथ भूमाफिया और करीब किसानों का विवाद होता आया है मनेंदगर की ग्राम पंचैत लालपूर में एक मामला आया है जिसमें शिकायत करता से प्राप जानकारी के नुसार एक जमीन को राष्टे राजमार्क से दिखा कर बेशा फिर उसी जमीन को दूसरे खरीदार को राष्टे राजमार्क पर कहकर बेश दिया जिससे आवे दक सत प्राइब तैसिलदार और निक्षक सहरी एवम ग्रामीर पोचे इस थल जहां ग्रामीरों से मिल कर जानकर ली और जमीन नापकर जाच की और बताय कि उच्छ अधिकारियों को जानकर दी जाएगी कोरिया से सुरिस मिनोशागी रिपोर्ट प्राइमेटी नियूज और उसी भूमी पर तीसरी बार पीछे की भूमी को 227 बटे एक खा को जहां पर दो बार विक्री की गई उसी भूमी पर ले आया गया तो शिकायत का मुख्य बिंदू से हटकर जाच करना संदेह का घेरा उत्पन होता है राजस्वधिकारियों के द्वारा संदेह के घेरे में आते हैं कि वो शिकायत के बिंदू से हटकर जाच करना चाहते हैं मुझे नोटिस नहीं दिया गया ताकि मैं यहां तत्यों का खुलासा ना कर सको कि यहां पर भूमाफियाओं के द्वारा क्या क्या हो रहा है इसके अतरिक नोटिस तामिली एक दिन पहले की गई सभी अवश्यक पक्षकारों को फोन से बुलाया गया जो जिनका जिनका एक दिन पहले साम को कल पांच बजे नोटिस गई उसमें से एक व्यक्ति ने मुझे फोन कर बताया कि नोटिस आई तब मैं आनन फानन में इसकी स लिकायत कि मुझे पक्षकार नहीं बनाया गया मैं कलेक्टर मौझे से नहीं कर सका आज मुझे आज मौकाज आज में खड़ा होना पर आज